नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है चौदह जनवरी शुक्रवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान जोधपुर बीकानेर की बड़ी खबरें। जयपुर में विभिन्न योग संयोगों में आज मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाएगा। संक्रांति का पुण्यकाल सुबह आठ पाँच से शाम के पाँच पचास तक ही है। आज दिन भर पतंगे कुलांचे भरेंगी, दिन भर चरखियां घूमेंगी, डोर आसमान नापेगी। राधे रानी चांदी की चरखी पकड़े हैं और ठाकुर जी सोने की पतंग उड़ा रहे हैं। उमंग उत्साह के बीच शहरवासी दिन भर छतों पर रहेंगे। दिन भर दान पुण्य का दौर चलेगा। इस बार कोरोना काल के कारण गलता जी में आस्था की डुबकी नहीं लगाई जा सकेगी। ज्योतिषविदों के मुताबिक मकर संक्रांति का पर्व विभिन्न योग संयोगों में मनाया जा रहा है। पंजाब, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में हो रहे विधानसभा चुनाव का रण शुरू हो गया है। अब इस रण में गहलोत सरकार के मंत्री, विधायक और संगठन के नेता भी इन तीन राज्यों में चुनाव प्रबंधन और बूथ मैनेजमेंट करते हुए नजर आएंगे। बताया जा रहा है कि गहलोत मंत्रिमंडल के तमाम मंत्री, कांग्रेस पार्टी के तमाम विधायकों और संगठन के नेताओं को तीनों राज्यों में अलग अलग चुनाव प्रचार की जिम्मेदारी देने की तैयारी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में पंजाब में हुई चूक पर आखिरकार मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने खेद जता ही दिया। गुरुवार रात को कोविड रिव्यू को लेकर पीएम और सीएम आमने सामने हुए। वहां सीएम ने पीएम की पंजाब विजिट कामयाब न रहने पर खेद जताया। चन्नी ने मोदी की लंबी उम्र की दुआ करते हुए आप जिए कयामत तक और कयामत न आए भी कहा। असल में पीएम की सुरक्षा चूक को कांग्रेस राजनीतिक और भावनात्मक तौर पर जरूर भुना रही है, लेकिन इससे पंजाब का नुकसान भी हुआ है। वैसे तो कोरोना वायरस सबसे पहले हमारे फेफड़ों को टारगेट करता है, लेकिन इससे हमारे लीवर को भी कोई कम खतरा नहीं है। अमेरिका की यूनिवर्सिटी ऑफ टेनेसी की एक नई रिसर्च के अनुसार कोरोना के शिकार हुए 11 प्रतिशत मरीजों को लीवर संबंधित परेशानियां हैं। डॉक्टरों का मानना है कि कोरोना के खिलाफ विकसित की गई वैक्सीन्स भी हमारे लीवर को बचाने में सक्षम नहीं है। रिसर्च में शोधकर्ताओं ने पाया कि कोरोना वायरस लीवर में मौजूद महत्वपूर्ण एंजाइम्स की मात्रा बढ़ा देता है। इन एंजाइम्स का नाम एलेनिन एमिनोट्रांसफरेज और एस्पार्टेट एमिनोट्रांसफरेज है। पंजाब में कांग्रेस की चुनाव टिकटों को लेकर कांग्रेसियों में ही घमासान मच गया है। गुरुवार रात केंद्रीय चुनाव कमेटी की मीटिंग में अठहत्तर सीटों पर चर्चा हुई। इसमें कैंडिडेट को लेकर पंजाब के बड़े नेता भिड़ गए। सीएम चरणजीत सिंह चन्नी, पंजाब कांग्रेस चीफ नवजोत सिंह सिद्धू और कैंपेन कमेटी प्रमुख सुनील जाखड़ के बीच सहमति नहीं बनी। ये देखकर सोनिया गांधी ने कहा कि पहले नेता आपस में सहमति बनाएं, उसके बाद मीटिंग में आएं। यूपी विधानसभा चुनाव में प्रत्याशियों के नामों पर भाजपा में गुरुवार को दिल्ली में तीसरे दिन भी चर्चा हुई। इसमें एक सौ बहत्तर सीटों को लेकर मंथन किया गया। बैठक के बाद उप मुख्यमंत्री केशव मौर्य ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में बहुत सार्थक चर्चा हुई। इस बैठक में कम से कम एक सौ बहत्तर भाजपा उम्मीदवारों के नामों को अंतिम रूप दिया जा चुका है। केंद्रीय चुनाव समिति द्वारा इन नामों पर मुहर लगाई जानी है।
आसाराम की ओर से जोधपुर हाई कोर्ट में पेश अपील पर वरिष्ठ न्यायाधीश संदीप मेहता और न्यायाधीश विनोद कुमार भारवानी की खंडपीठ में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान पीड़िता के अधिवक्ता ने बहस के लिए समय मांगा। इस पर न्यायालय ने प्रार्थना पत्र पर बहस के लिए आगामी 18 जनवरी की तारीख मुकर्रर कर दी। आसाराम की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता देवदत्त कामत, तत्कालीन डीसीपी अजय पाल लांबा, जो कि इस केस में अधिकारी थे, उसका साक्ष्य करवाना चाहते हैं। उन्होंने लांबा को न्यायालय में बुलाने एवं साक्ष्य दर्ज कराने को लेकर प्रार्थना पत्र पेश कर रखा है। अब तक का ट्रेंड है कि राजस्थान में मकर संक्रांति के बाद ठंड का असर कम हो जाता है। यदि आप भी ऐसा ही मानकर चल रहे हैं तो सावधान रहिएगा। इस साल ठंड इतनी जल्दी नहीं जाने वाली है, उल्टा ठंड कम होने की बजाय बढ़ेगी। इसका असर फरवरी तक रहेगा। एक्सपर्ट का दावा है कि उदयपुर के अलावा प्रदेश के अन्य संभाग में सर्दी का असर ज़्यादा रहेगा। भरतपुर में बारिश की भी संभावना है। पश्चिमी राजस्थान के जैसलमेर का कुछ हिस्सा और बाड़मेर में तापमान बढ़ सकता है, लेकिन अन्य हिस्सों में ठंड पड़ेगी। पश्चिमी विक्षोभ गुजरने के बाद भी आज जोधपुर में कड़ाके की सर्दी रही। ठंडी हवा चलने और हवा में अत्यधिक नमी के कारण धूप में भी धूजनी छूटने लगी और दांत किटकिटाने लग गए। मौसम विभाग के अनुसार इस सप्ताह सर्दी तेज रहेगी। अगले सप्ताह तापमान में बढ़ोतरी से कुछ राहत मिल सकती है। बीकानेर में कोरोना रोगियों की संख्या थमने का नाम नहीं ले रही है। प्रदेश भर में जहां हर तेरहवां टेस्ट पॉजिटिव है, वहीं बीकानेर में हर छठा टेस्ट ही पॉजिटिव आ रहा है। राजस्थान में सबसे तेज कोविड संक्रमण बीकानेर में हो रहा है। इसके बाद भी अच्छी खबर यह है कि बीकानेर के पीबीएम अस्पताल में कोरोना एक्टिव केस के मुकाबले भर्ती मरीजों की संख्या महज डेढ़ से दो परसेंट है। वहीं पीबीएम अस्पताल में कैंसर से पीड़ित एक चालीस वर्षीय महिला की मौत हो गई। मौत के बाद उसकी कोविड जाँच की गई तो पॉजिटिव थी। शुक्रवार को सुबह की रिपोर्ट में पाँच सौ पैंतीस पॉजिटिव आई हैं। कोरोना के भयावह होते हालात को देखते हुए उड़ान फाउंडेशन और त्रिपोलिया मोती चौक व्यापार संघ ने त्रिपोलिया मार्केट में जागरूकता अभियान चलाया। मास्क और टीके के प्रति लोगों को सावचेत करने के लिए मेरा मास्क मेरी सुरक्षा और मेरी वैक्सीन मेरा बचाव अभियान के तहत दुकानों पर जागरूकता पोस्टर लगाए गए। जिस फॉर्मूले से राजस्थान तकनीकी विश्वविद्यालय कोटा ने अपने छात्रों को क्रमोन्नत किया और परीक्षा परिणाम जारी किए, उसी फॉर्मूले पर बीकानेर तकनीकी विश्वविद्यालय अपने छात्रों के परीक्षा परिणाम रोके हुए है। क्रमोन्नति की कार्रवाई भी नहीं कर रहा है। दूसरी ओर कोटा तकनीकी यूनिवर्सिटी फाइनल ईयर के स्टूडेंट की मार्कशीट तक नहीं भेज सका है। दरअसल बीकानेर तकनीकी विश्वविद्यालय के अंतर्गत प्रदेश के बयालीस इंजीनियरिंग कॉलेज आते हैं। पाँच सेमेस्टर होते हैं, लेकिन अब तक विश्वविद्यालय ने पहले और तीसरे सेमेस्टर की ही परीक्षाएं कराई हैं और उनका रिजल्ट जारी किया है। मकर संक्रांति के पावन पर्व पर गुरु तालाब मोहल्ला विकास समिति की ओर से गायों के लिए 40 क्विंटल लापसी बनाई गई। इस लापसी को शहर की अरना झरना, सिवांची गेट सहित कई गौशालाओं में गायों को खिलाया गया।
रोजाना तेजी से बढ़ते कोविड मरीजों पर कलेक्टर ने चिंता जताई है और ज्वाइंट एनफोर्समेंट टीमों की मीटिंग लेकर कहा कि कोविड गाइडलाइन की पालना के लिए समझाइश बहुत हो चुकी, अब फील्ड में रहकर लगातार चेकिंग करो और अनदेखी करने वालों के खिलाफ सख्ती बरतो। बीकानेर में कोरोना संक्रमण तेजी से फैल रहा है, इसके बावजूद लोग बाजारों में बिना मास्क घूमकर लापरवाही बरत रहे हैं। कोरोना गाइडलाइन की पालना के लिए प्रशासनिक और पुलिस के अधिकारी की सात जेईटी बनाई गई थी, लेकिन वे फील्ड में नजर नहीं आई। Indian railway ticket checking staff organisation के वार्षिक कैलेंडर का विमोचन वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक धीरूमल ने किया। ऑर्गेनाइजेशन के जोधपुर मंडल सचिव के जे अय्यर ने बताया कि संगठन का वार्षिक कैलेंडर इस बार देश के उन टिकट चेकिंग साथियों को समर्पित किया गया है जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय खेलों में पदक हासिल कर रेलवे और देश का नाम रोशन किया है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।